हेलो my dear friends, कैसे हैं आप लोग? जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं लाइफ के हर एक चीज़ से कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करता हूँ। और आज मैंने कुछ ऐसा सीखा जिसने मेरी आँखें खोल कर रख दी और I think ये आपको भी सुनना चाहिए। क्या आपको डुओलिंगो के बारे में पता है? डुओलिंगो एक ऐप है, बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है जिसमें हम लोग दुनिया के तकरीबन सारे भाषाएँ सीख सकते हैं, सारे लैंग्वेजेस उसमें सीख सकते हैं। जैसे अलग अलग गेम्स में ये फीचर्स होते हैं कि वो गेम को एडिक्टिव बना देते हैं, इंटरेस्टिंग बना देते हैं, उसी तरह डुओलिंगो ऐप में भी ऐसे वो सारे फीचर्स हैं जिससे वो लोग लैंग्वेज लर्निंग के प्रोसेस को इंटरेस्टिंग और एडिक्टिव बना सकें। तो उसमें एक फ़ीचर है लीडर बोर्ड का। लीडर बोर्ड मतलब कि जो बंदा डुओलिंगो पे लैंग्वेज सीखने में ज़्यादा वक्त बिताएगा, जो ज़्यादा टाइम देगा, वो लीडर बोर्ड में टॉप पे होगा। इसका मतलब ये है कि डुओलिंगो में जो जितनी ज़्यादा मेहनत करेगा, जो जितने ज़्यादा सही आंसर्स देगा, वो लीडर बोर्ड में टॉप पे होगा और वो नंबर वन पे होगा। तो फ़र्ज़ कीजिए कि एक इंटेलिजेंट बंदा, एक स्मार्ट बंदा, एक टैलेंटेड बंदा डुओलिंगो पे कोई लैंग्वेज सीखने के लिए आता है, पर वो लैंग्वेज सीखने में उतना टाइम नहीं लगाता, उतना टाइम नहीं देता, उतनी मेहनत नहीं करता। तो आपको क्या लगता है कि वो बंदा लीडर बोर्ड में टॉप पे आएगा? बिल्कुल नहीं, और कभी भी नहीं आ सकता, क्योंकि वो उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं कर रहा है। और ऐसा हो सकता है कि ये जो बंदा है वो उस बंदे से ज़्यादा टैलेंटेड है जो लीडर बोर्ड में टॉप पे हो। इससे रिलेटेड रशिया के यूएफसी फाइटर खबीब कहते हैं कि टैलेंट is a कर्स, मतलब टैलेंट एक श्राप है, एक बद्दुआ है। क्यों? क्योंकि टैलेंटेड लोग हार्ड वर्क नहीं करते, टैलेंटेड लोग मेहनत नहीं करते। वो लोग ये सोचते हैं कि मैं तो इंटेलिजेंट हूँ, स्मार्ट हूँ, तो मुझे मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। इसलिए खबीब कहते हैं कि टैलेंट एक बद्दुआ है, क्योंकि टैलेंटेड लोग कभी हार्ड वर्क नहीं करते। इसलिए वो लोग ये नहीं जान पाते कि मेरे अंदर कितना पोटेंशियल है, मेरे अंदर क्या क्या काबिलियत है, मैं किस काबिल हूँ और मैं क्या क्या कर सकता हूँ। The great scientist Albert Einstein कहते हैं कि genius is one percent talent and ninety nine percent hard work. मतलब कि जो बंदा जीनियस होता है उसमें वन परसेंट टैलेंट होता है और नाइन्टी नाइन परसेंट हार्डवर्क होता है। इससे ये पता चलता है कि बिना हार्डवर्क करके, बिना हार्डवर्क के कोई भी बंदा जीनियस नहीं बन सकता। अगर कोई बंदा टैलेंटेड है, स्मार्ट है, जीनियस है, तो ये क्वालिटीज़ उसके किसी काम के नहीं, जब तक कि वो मेहनत ना करे। पर आपको एक कमाल की बात बताऊं, कोई भी बंदा जीनियस, स्मार्ट और टैलेंटेड बन सकता है। बस शर्त यह है कि वो बंदा अपने फील्ड में और लोगों से ज़्यादा मेहनत करे और और लोगों से ज़्यादा बेहतर बनने की कोशिश करे। और बेहतर कैसे बना जाता है? ऑब्वियसली मेहनत करके, हार्डवर्क करके।
इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है cricketer AB de Villiers. AB de Villiers का नाम तो आपने सुना ही होगा, क्रिकेट के one of the genius batsman में से कहा जाता है उनको। पर क्या आपको पता है कि एबी डिविलियर्स सिर्फ क्रिकेट में ही नहीं, रग्बी में, स्विमिंग में और गोल्फ में भी चैम्पियन थे। तो आखिर ऐसा कैसे हो सकता है कि एक खिलाड़ी क्रिकेट में भी, स्विमिंग में भी, गोल्फ में भी कैसे चैम्पियन हो सकता है, कैसे टॉप वन परसेंट खिलाड़ी बन सकता है? हम लोगों को लग सकता है कि एबी डिविलियर्स में ऐसा कुछ इनबॉर्न टैलेंट है, जन्मजात टैलेंट है, हो भी सकता है, लेकिन बिना मेहनत के कोई भी बंदा अपने फील्ड में टॉप पर कैसे पहुंच सकता? उसके लिए मेहनत लगती है, उसके लिए हार्डवर्क लगता है। जैसे कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था कि genius is one percent talent and ninety nine percent hard work. इससे ये प्रूफ हो जाता है कि बिना हार्डवर्क के कोई भी बंदा कभी भी जीनियस नहीं बन सकता। वेल then, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.